नमस्कार मित्रान्नों तुम्चा तलाटी भरती 2023 चा परिक्षे चा बहस जोला सुरुआ से लाश्यमिय अश्या धर्थू अब घास ब्रोबर इंगरी विभागा चे पंच्वीस प्रश्ना पर कि 한다 कि पंच्वीस प्रश्ना तुम ही तुम्चे ब्रोबर करें ती यह साथी में प्राध्यपक राज्त्रीन आपकाय ए आज प्रेपोजिशनल फ्रेजले मंजे अपन आठा परिंत तब हम ऊते तो की अप्लेस प्रेपजिशन ओफ डिरेक्षिन और प्रेपजिशन ओफ थाई मैसेच यह तीन गोस्टी बगितले अनि मी सार्ख मनतो है कि इंगरजी व्येकरन जर तुम्हाला चांगला समझेट असेल ता प्रेपजिशन हां त्यापला सर्वोस्च भागा है लक्षा दिया मनज् आपना आपन आटाईची सुरुवात करना रहोत की याली आपनें इमन्य मननार काया है ने आपन प्रेपुसिशेश्क को दिर आए ते आपने एंगों cannot all right sabato kai kellea प्रेपोजिशनल फ्रेज सा अलगतो नो सब्सक्रण संदर नहीं है तू अंडस्टांड दो अन्ड़ेश्न प्रेपोजिशनल फ्रेज ऐसे मिलेडाा ऑफाय केंजया अव्च ग माथे बाहर विद्यार्थ थानना मंजे तुम्हाला करेक्ट ग्रमाटिकल यूज अप प्रेपोजिशनल फ्रेज इन अ सेंटेंस सेंटेंस मदे अचा आपर कसा केला जातो ही पहली गोश्टा आपन भगना रहा होत आपले वीडियो चा शेवटी मनुन हा वीडियो शेवट परेंत्या जाता जाता तुम्हाला एक दोन महत्वा चेग उस्टी में सांगना रहे ओके तो त्याग उस्टी कायस्ता नेमकों कशा पत्या कारें कि तुम्ही सर्वजन मोटिवेटेड हाथ मुन तुम्ही परीक्षा फॉर्म भर लाएं परंतु एकुन धा बारार लाख विद्यार्थ अबल तो यूज प्रेपोजिशनल फ्रेज़ेस करेक्टली इन फॉर्मिंग सेंसिबल सेंटेंस फर्त माहित करून फाइदा नहीं तर माहित के लिए नंतर विद्यार्थन ना सेंसिबली तैसा वापर करता आला पाई से तो कसा आपन वीडियो ज़़शा पुड़ी जाहिल तस्ता से तुम अला कहिन आनि तिस्री मातवाची कुष्टा है थे स्टूड़न शुट बे एबल तो अप्लाई प्रेपोजिशनल फ्रेज़ेस करेक्टली इन देर डेली कम्यूनिकेशन मझे रोच्च्या वापरा मध है तुम अला अगुस्टिक कर आए अधा हाजो पार् आहे तो आपला रैटिंग पार आए को रैट? आनि हा جँ पार्ट आए अपला कम्यूनिकेशन मदे लिसनियं प्लस मुना स्पीकिंग पार ने ओ अरे कम्यूनिकेशन मदे बोलतो आख न आहै Чार अपले भाशेट चे क्यों है तक बदू है अंग हैं जाले थे तीन अब्जेक्टिव्स क्यों आपने त्याला मनुशकू टार्गेट्स टार्गेट्स ओफ दिस विडियो अन्मा अपने अला पुड़े जातन ना बगाई साहे लेट सी क्या अपने ला काई करते हुई शक्रा रहे जामादे यह वाट वी अप्लेइंग वीड़ वाट इस अफ्रेज अपने लागा मनना रहे कि फ्रेज मंजे काई ओके बगाई कुप मस्ते सग्र कसमस्ता है मैं तीका अपली सुरुवात कश्या ना होते कुटले भासे ची शिकने ची अपली सुरुवात होते इकड़े मियतों आनि तु बढ़ना लिला है कि भाषा अनि भाषे चे वेकरन नेम का कस शिकाव यह साथी सा प्रयोग आपन बढ़ना लुड़ा अलफाबेट मैं आपले ए टु जेड गर्राक्ट एक यह अलफाबेट पसुन तयर होता था शब्द नो मजे कुटला ही शब्द तुमी घितला मजे इत शब्द पसुन में का तयर होते फ्रेज तयर होते मंजे अनेक अलफाबेट पसुन होतो तयर शब्द अने अनेक शब्द पसुन तयर होते फ्रेज ओके अने अनेक फ्रेजेस पसुन तयर होतो सेंटेंस करेक्ट वाक्य तयर होतो तया चो आनि मनूं फ्रेज आनि वाक्या मे तुर्ण अर्थ लागत नहीं कि परँ तुब सेंटेंग्स में वन्हें स्ट मन्तौन ऐक है कि gracious पोटा सा फरक तुम्चा लक्षा ध्रावा मनूं फक्तमी उन लेक क्याला तो what is a phrase? Phrase मन्जे काई? बगया A phrase is a group of words, you know, का है ते? Group of words that functions as a single parts of speech in a sentence A phrase communicates an idea but not in full sentence You know, ते आप लेला idea देता, phrase काई communicate करता? Idea communicate करता, right? But not in full sentence Phrase is nothing but a single parts of speech हसतो तो काई हसतो? Single parts of speech हसतो Parts of speech मन्जे का है? हे शब्द जावी मी वर्ती लिलो तो हे शब्द जावी व्यक्रन आतेता है क्यों आप व्यक्रनाग चा दृष्टी ने आपन हे शब्द सम्जून घेतो त्याला parts of speech मन्जे अपले गड़े खुब शब्दा सता हाजारो लाखो शब्दा है पन्ट यह अजारो लाखो शब्दान्च व्यक्रन आपन काई केले? आप शब्दान में देखे ले ते आप शब्द मन्जे अपने एकटे लियू तया लाखाया मन्ता है parts of speech क्रेक्ट में चाम देखाया इस तो नाउन प्रणाउन वर्ब एडवर्ब एडजेक्टिव प्रेपजेशन कंजंक्शन आनी इंटर्जेक्शन आपन स्वतंत्र देख पुर्णा भाग भगुतेशा अता अपने लागाए बागेशे कि फ्रेज मन्जे का है एक शब्दान चा समुवा है तो एक सिंगल पार्ट सो स्पीच आ है जो आइडिया कमिनिकेट करतो परन्तु पुर्णा भाग्या अपने आला सांगत ना ही पुर्णा अर्थ देत नही यू यू यूज फ्रेज इन रे राइटिंग वगरे तुम्ही ताच्या माधे करतास्ता अपने थोड़ असांगी पुर्णे जावया ने बगुया कि ही घुस्टा अपलेला कॉंत अपध्यत ने सम्जून घेता यूँ शकते महीते का है वाट इस प्रेपोजिशनल चांग लोगे कि प्रेपोजिशनल फ्रेज शुन अवे बगुप फिरेज आए वाट शुरून घे वाट है वाटेपोजिशनल फ्रेज़ खर अवर्स और या बटे़ा ईनृट अवर्फ बेवाट अब अद्टाज पन बुलो राइट सब्दन जा समूवा क्रेक्ट जैच एकाइचा जो यहां प्रेपोजैरी ओवेक्टिर फ्रेज ची सुर्वात जो यहां प्रेपोजीशन ने, और थंज कहुआ थे तरस तहला आपन प्रेपूजिशन प्रेज बनत हो. अनिहाँन औन प्रणों काये करतू? अब्जेक्ट चा काम करतू. Noun and pronoun functions as an object of the preposition. अब्जेक्ट चा काम करतू? मैं ति कसे करतू? अफन बगना रहो. So preposition फोशिघ हे फ्र एक्जाम्पने इदे दे लाइबररी इद नियर्फ ओफीय हो सब्सक्राइब दे लाइबररी इस नियर्फ ऑफीय ख़ Know लांत लाइंव आफिसे का है किल नियर्फ से जी एध थू दे प्रेपोजिशन आये राइट ऑने ऊफिस दॉफिस एकता है नाउन आये उप्जेक्ट आपन एक्टिव पैसिव वीडियो मदे भगितले तुम्ही पुना एकदा त्या वीडियो ला विजिट करा आणि भगा कि त्या अच्या मदे नाउन आणि अब्जेक्ट केशे और खाई चासतते अल्राइट तो लेट इस गो फार दिस किती सोप वाक्ये दा लाइब्रारी इस नियर दा ओफिस है पुर्ना वाक्या है ओके अनि या वाक्या तला जो एक भागा है तो एक भागा अपन काई केला है तेला आपन प्रेपोजिशनल फ्रे जब आपन के शांग दो नहीं बख चेपन कासता थे देकिल में तुम्हाला नक्की सांगना रहे ते नियर फार टूर्ड्स अपन जर भगित लगन प्रेपोजिशन आफ टाइम सा वीडियो बगा प्रेपोजिशन आप डिरेक्शन सा वीडियो बगा प्रेपोजिशन आप करें जाली कि मगस्तुम्हाला प्रेपजिशनल प्रेस करें जा आुम्हें डाहेता हम ब्रश्टिम्हारी प। परिक्ष लापियर होता है त्या परिक्ष भात्माच से आहे आनी मनून तुम्ही त्यावड़े ताकती ने उत्रहे लागें अनी पले था लाग लोग पहता है त्या मने तुम्हाला कुठे तरी तुम्हा नंबर गाठाई साहे अवगड़े खुग पर नाममकिन नहीं है ते इस नाट इंफॉसिबल त्या साथी फक्त काये एक शर यहता पड़ावा लागना रहे बसून चालना नाहीं तो डू नाट कंफ्यूज द प्रेपेशिशनल फ्रेस्टू प्लस नाउन और तू दा इंफिनितिव नू तू प्लस वर्ब आज दे फंक्शन डिफरेंटली इन सेंटेन्स ओके मनुझे यह दोन तीन मुष्ट है हैत तेंचा बरिख्जों कराइसा नसेल ते आपन पूरचा-बागा मदे व्गया कि निमका इनफिनितिव कशला मनता त इनितिव टू कशला मनता आठ आणि प्रेपोजिशनल टू कशला मनता तो तेन अंतर चाहेचा मदे आपन भुगो आता अपलेला फक्त अनी फक्त जास्त जास्त लक्षे जाई साहे ते मंजे प्रेपोजिशनल फ्रेज हिया गुस्टी वर्ती and nothing else as such all right so let us move a little further आपन थोड़ पुड़ जाओ आने भुविया की काया है तुम्चे साथ आया आता है थे latest try क्या थापन शुरुवात करूया काही गुस्टी जी okay try to locate the prepositional phrase used in each sentence underline the words it modifies prepositional phrase मतले जे काया है ती गुस्ट तिला तुम्ही काय कराई से underline कराई जी for example the students in the class are diligent you know the students in the class are diligent they delivered the books in the school library she has not seen her classmate for ages they continued the activity without the teacher he saw the missing books between the cells okay आता है प्रेपोजिशन फ्रेज ओगने साथी तुम्हाला कुप सोपा है तुम्हाला सगयत आधी कराई लागेल लो यह अपले टार्गेट ठर लेला है तो टार्गेट काय अपले सगयत आधी आधी आपलेला कराई लागेल कि या मेंदे prepositions प्रेपोजिशन ने शुरुआ चाली प्रेपोजिशन ना लापई आधी आधी ना लापई जे इन्दर क्लास मैंजे इन्दर क्लास एक आये प्रेपोजिशनल फ्रेज आये मैं आपन फक्त त्याला अंडरलेंग करना कि वा दे डिलिवर्ड दे बुक्स इन्दर स्कूल लाइबररी ये पुरुना ना हुना है और अग्टे चान्तर का है इन्दर स्कूल लाइबररी ये पुरुना ना हुना है Older, continued preposition का नई , continued का आ रर्ब का आ है वर्भा, the preposition आ आए article आ है ok activity preposition का आ आ आ आ है , without preposition , Yes बिदाउट इस अ प्रेपोजीशन लिटाएं मुन्दा आप बिदाउट प्रेपोजीशन आहें त्याज शुरूवाद ढले लिया है त्या जाएं तर नावन आ ले लाएं दर टीचर क्यों विदाउट हीम मतलासता तर ते प्रनानून धालासता रहें विदाउट प्रेपेजिशनल फ्रेज कोंते आया अपले रही थें विदाउट दो टीचर आनि लास्ट सेंटेंस शी साथ मिसिंग बुक्स बेट्विन दर्सेट्स मस्ट ही आये का प्रेपेजिशन नाहीं स्वाइका नाहीं मुद्दमुन्हागुस्टि करूंगे तो है कि तुम्ही नेम करेश समजुन घ्राइच नो मंजे कारेच तो इत्रीक आहे कि तुम्ही प्रेपेजिशनल फ्रेज वग तनना आधी प्रेपेजिशन होखा आन्टेजा पुद्दचा चोटा सा भाग अशे छोटा सा भाग नो खुप मोठा भाग नहीं तो द स्टूडेंस इनदल क्लास आर प्रणान अनि मुझन यहापद तन्यापन काई कर दस्तों फ्रेपोजिशन फ्रेजिस उर्खूंगे थास्तों थोड़ा पूरा साथ तन्न अपलेला भगाईज आहें अगें समानादर थिंग्सार देर प्रेपोजिशन फ्रेज एज अज एजेक्ट्टिव इमट्लो तन तो आस्तमाला काहितरी नमीन भगयला मेल मनुम्, so let us see whether we can see that thing of preposition as such, excuse me. येस इटिस कि हे तुम्हाला संगना रतो कि प्रेपोजिशनल फ्रेज चावापर अपन नाउनला मोडिफाइक में करने साथी करतो ये प्रेपोजिशनल फ्रेज़ सावापर आपन एडजेक्टिव मननन देखर करते क्या नाउनला जी मौडिफाइक करते दून गोस्टिया है एक मन्जे असा मी आहे मी कसा है उन्चा है आएं टॉल इमाजी काही जाली क्वालिटी जाली राइट क्या बोर्ड कसा है मोठा है पर ट्यास बरबड्ड तेजर तेजर तेलँ दाम अधिक माहिती तेजर से बाडीफाइक करना है मन्थे जाली जाली ना मदा मोडिफाइक कर ऊते करों तो ट्याल आपन मन्थे जेक्टिव ज़िए दोन फंक्शन थे माडिफिकेशन ओफ नाउन और एक्सिग लिडिटी प्ले साथिक करतास्तर की यूजवली इट फंक्शन्स आज अज अड्जेक्टिव और एन अडवर्ब इन असेंटेंस वेन इट इस उस अज एज अड्जेक्टिव इस अड्जेक्टिव और प्रनौन और अड्जेक्टिवल फ्रेज ओके यह कुम गमती शी रहे कुम रहा है कदी कदी आमाले थोड़ा गुंधव पन उड़तो पन काया है कि नाउन अनी प्रनौन और अड्जेक्टिव और इस फैमिली आहा है वह ऑन नाव चाहे वजे जो शब्दव आपर तो जलाओ पन प्रनौन प्रनौन मत्तों रहेट उस जागा विक्ति वस्तु प्रान ते कसे आहे तो, हे कशा तुम कहता आप लेला, एड्जेक्टिव में तुम कहता, correct, एक, नू, आनी त्यानना मॉडिफाइ करना ला जो शब्दास तो त्याला पुन्हा आपन कहा है मनतो, एड्जेक्टिव मनतो, आनी यह चापा सुन्जार फ्रेस बनना था सेल, त्या प्रे प्रेपोजेशनल फ्रेज मंतो, क्या पने आपने क्थित्तो प्रेपेजे, एक एकजेमीनीशन साथ, कुप अले मनू ल क्थास मन जा रख लगा अनि म्क ऑच्छा नंतrí लाहू अ लाउन लाइब्री अ कि मलाइब्लू ग्लाशेज घटलेलए आफ टो जू ब्लू ग्ल्ऌशेज घटलेलए आहेत talk the man the librarian कुंता librarian with blue glasses मुरुन कुंता librarian कसा librarian जाने blue glasses बजे ब्ल्यू चशमा घातले ला होता तो तर्रोga民 थो खूर फुर कुंधी बिल्डिक थो खूर ली लाइबरे़ी ने होड़상을 कुंत्य प्रकार सार्या क्यो blue glasses गात लेले आता ही थी आने एक लाइबरेटी ने आसे उशकता था there can be many librarians but the librarian with blue glasses बुनो आम modify करतो है with blue glasses आने अपने अला prepositional phrase में दे का अठाकला करना कि यह जी शुरुवात prepositions ने धाली है परन्तु तो काम काय करतो है तो काम करतो है और adjective मनुन काम करतो है तो you know this is very important for everyone of you to understand कि तो adjective मनुन का काम करतो है कारण कि तो जी नाउन आ है दल आपने ने काई नाउन आ है यह नाउन विशी अधीक माइटी देतो है क्यों आते नाउन ला जा लेट उस ट्राइब दे इस दो होटल बाइद शी इस वेड़ी एक्सपेंसिव इथे नाउन काया है दो होटल करेक्ट दबॉइ इन दब्लू हैट बॉट द लास्ट कैंडी इथे नाउन काया है दबॉइ दे क्लासेस दे रूम दे बॉट ओके सगे नाउन है आणि यांचे विशादिक माइटी सांगना राजु शब्दा है क्यों जो वाक्या शब्दा चा जो समूव आ है तहला आपन काया मनना अट्जेक्टिवल फ्रेज तो प्रेपोजिशन ने सुरू होई मैटी प्रेपोज प्रेपोजिशन ने बाइद सी नाउन आला दाब्लीव हैट नाउन अनी प्राना नाउन आले ले टेक्चुली बिट्वीन नाइन एम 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 डान दा हॉल नियर दा शोरू मंजे आपने एक बेसिक आइडिया है कि प्रेपोजिशन नंतर जर नाउन है ता शिल तो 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 जर आप लेला यहां नाउन मिशे है थिक माहिती देता सेल तर आपने दाला एडजेक्टिवल फ्रेज अस मनत अस्तु यह इतको सोपा है कि पुना-पुना भगा तरस तुम्हाला ती उस्ट पुरेशी लक्षय तेनेस मदत होईन आनि यहास प्रकार चे प्रश्ण तुम्ह अधिया दूश्ट करूंजव लगना रहे कि मला अतिशे सुष्माती शुष्म गुष्टी माहित आहेत तुमहीत असलास पाईजे तास्टा अघरा करा शोता करें ओके तरस तुम्हाला थे ढुष्टी करए रस जिए अचानक कही तुम्हाला थे जश्टी करना नाहित Okay, so let us move for the next thing and that is नुच्चा साथे है प्रेपशिशनल फ्रेज अजन आड़ब Okay, अथा अपन अच्छा मैंदे काई बगित ला? अच्छा मैंदे अपन अच्छा काई बगित ला? की अजन अपन अड़ब ही घुश्टा केशी बगित ला? Excuse me, please Used as an adverb, okay? है जाला adverb मनूं की प्रेपशिशनल फ्रेज साव आपन अड़ब मनूं का सगा? अथा आपन अच्छेक्टिव होनू मैं गित ला? अड़ब की डेफिनिशन अपन अपन अड़ब काया जे? Adjective मन जे which modifies noun or which gives more information about noun or which tells about the qualities of noun और प्रनॉप करता है जे वर्फ चा मेनिंग मदे काई तरी आइड करता हुँ नो something is added in the meaning of the verb वर्फ चा बाप्तित जे काई सांगता त्याला आपन एडवर्ब बनता हुँ यहला style पन बनता हुँ जनरली इस स्टाइल नो कसी जाली क्रिया कसी जाली हे सांगनारा सब्दास तो एडवर्ब नो क्रिये विशे अधिक मैती देनारा शब्दारा पन एडवर्ब असमनतो prepositional phrase usually functions as an adjective or as an adverb in a sentence when it is used as an adverb it modifies a verb an adjective or an adverb and is called an adverbial phrase adverb फक्त वर्ब ला modify करत दाही ता adverb अन्खे के जाला modify करतो verb ला modify करतो adjective ला modify करतो and at the same time it also modifies adverb itself मज़े adverb तीन गोश्टिन ना modify करतो क्रिया पत अला modify करतो जला अपन verb मनतो राइट अडजेक्टिव ला modify करतो जला अपन विशेशन मनतो राइट आनी तो क्रिया विशेशन नाला मंज़े adverb ला देखिल सोता ला देखिल modify करत अस्तो example they went to the library no they went to the library the prepositional phrase in the sentence about to is to the library which functions as an adverb modifying the verb went खुब सोपा है actually you know when the अपना अपना आता का एक गरोट ट्रिक अपने की यूस्त करूँ और लेटस की का ओखाई आप लेला प्रेफोजीशन ओखाई ज़ेक्ट प्रेपोजीशन काया है अब लेक्ड पहले आपके मधे टू है प्रेफोजीशन है राइट अन्याठ तू चाहती काया लेला है क्रिया पदा लेला है तो नंतर की सब्सक्राइब लना रहा तो पार्ट कासि अलार रहा हैं प्रेपैट अ आपन कुठे गेले आसा वीचालूनू कुठे गेले तू द लाइब्रारी एक दाला प्रेपेजिचिनल फ्रेज जाली। वेरी इंपोर्टेंट आएंड सिंपल। तुम्हाला कहला पाजे कि एकुना थ्यासा घ्याग उस्टिक कशा एता है। New York prepositional phrase कशिया आली ओके एडजेक्टिव मनूँ काम करना री prepositional phrase कशिया आली आने अड़ नूझे मुझे काम करना री prepositional phrase कश आली आतिनीं छा तुम्हाला सातत्या ने विचार करें लागेन मन्जे तुम्हाला ही गुश्ट हुब शोपी जानार आहे हे काय उधरना है, the boat sinks, okay, the boat sinks, sinks हे काय जाला है, जा क्रिया पत जाल, they are traveling, traveling हे क्रिया पत जाल, she believes, believes हे क्रिया पत जाल, for a non-native speaker, she speaks, speaks हे क्रिया पत जाल, okay, and they arrived, arrived हे क्रिया पत जाल, मैं हे जाल नंतर काय थे, तो एक फार्माट है भगा, जाल नंतर लगे जे तो हे, प्रेपोजिशन, no, she believes that exercises is good for her body, okay, जाल, she speaks very, then arrived on time, जा पत जाल आपन भगित लाने, जाल पत जाल, preposite, जाल नेक्षिशन, ये तो काया है, इन्टू नंतर, preposite, नंतर काया है, नावन ये तो है, मजह प्रेपोजिशन फ्रेज सपाट है, आप लोड़ा फक्तत प्रेपोजिशन फ्रेजरा फ्रेज होगा इची, तो इन्टू दो उशन एक आय प्रेपोजिशनल फ्रेज आए अराउंड द वर्डेपोजिशनल फ्रेज आए परन्तु ते काय मनुन फंक्शन करते है आसा प्रश्णाला कि तेचा आधीशा शब्दा अपलेला बगहला लागे तो जर नाउन असेल तती प्रेपोजिशनल फ्रेज एडजेक्टिव होन तो लेड़ेस सी दा अधर थिंग्स लास्ट सम्थिंग्स आधेर विच आए अधा यहला रैप अपकर आपन्नो रैप अपकरतन आप लेला बगहला जाए कि प्रेपोजिशनल फ्रेज हाश अब्दान चा समोवास तो राइट एक तेची सुर्वात होते प्रेपोजिशन न तेची सुर्वात होते प्रे प्रेपोजिशन ने आनी तैसा एंड होतो नाउन क्यो है प्रणाून है जाला फक्तप प्रेपोजिशन फ्रेज समापते जहाब यह प्रेपोजिशी फ्रेज एडजेक्टीम मिनुग काम करता तो यह क्या करता ये और टेस, नाउन क्यों प्रेपोजिशन नहीं फक्त इंग्रजी बोलनेया सथी लीनेया साथी ने तर एकुनस इंग्रजी भाष्चेच व्यक्रण समजुन घ्रनेया साथी कुछ महत्रच अस्तानि मननन फ्रेपश्चिनल फ्रेजेश प्रेजेश प्रेजेशन सॉड्धे लिया इंप्रटन फ्रेफ वन इन अल्टन रॉलनेया और इप्रेट एपिधी य थिस वी जाइव लेया थी कि जा तुम्हे आसे करूँ शकला ता सुरवाति राजे डोक्या और तुम्हेचा पुस्तगांचा होजो जात आने आसा यशाचा कब ग्यों तुम्हे पुढे अनन्दाने सुखाने सम्रुद्धीने शांत तेने सहकार याने जीबन सवगु शकता विश्व आल दे बेस्ट फॉर एग्जामेनेशन तुम्हेला चैनल आवडला तो जरूर लाइक करा कॉमेंट करा शेर करा सब्सक्राइब करा आने बेल आइकन दाबला या साथी तुम्हे विश्रू नका कारंकी लग करेज आपन आनकी नविन नविन गोश्टी बगना राहोत आने एक क्यो दोन लाइव स्वेशन गोना आपन कही सरावाची प्रश्ण देखेल बगना राहोची सत साते त्याने तुम्हेला विचारले गेलेले आहे विश्व आल दे बेस्ट